हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू ऐसे से किडाइकर्स और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत-बहुत स्वगत है हम लोग देख लेते हैं कि CHSL फर्स सिफ्ट में कौन-कौन सा कोश्चन आया था आपके एक्जाम में और जिस रेंज का कोश्चन आया है जिस टाइप का कोश्चन कल उमीद है कि इसी टाइप का कोश्चन भी आपके आएंगे ठीक है और इसी से रिगार्डिंग जो है रात में आपका वीडियो भी बनेगा ताकि उन सारे टॉपिक्स को कवर कर लिया जाए जो आज जितने भी सिफ्ट में कोश्चन आया है तो वो मैं रात में आपका एक् इसलिए इस कोश्चन से आपसे ये कोश्चन आपसे पूछा गया है एक्जाम में तो ये डिफिनेटली है कि जो भी कोश्चन अगर बैंक से रिलेटिड अगर होगा या कुछ भी होगा तो वो आपके एक्जाम में कोश्चन साएंगे जो रिसेंट में होगा है तो इस तो इसके बाद कहा है कि आपसे दे पूछा है ओजोन डे इस सेलिबरेटे राउन तो 16 सेप्टेमबर ठीक है 16 सेप्टेमबर जो है यह होता है आपका ओजोन लेयर डे तो यह आपको असाम तिरुपूरा में घाले जो है यह आपका एंसर होगा तो सिड्यूल पे भी एक इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए बनाने हैं उसके बाद क्या है कि सचीन तंदूलकर जो है जिन्होंने अपना पहला संचरी ओडिया में लगाया था तो वो कैमा उन अब क्या है कि जो के वाटरफॉल से कॉष्टन है आपसे पूछा है कि रावी शरावती जो है उसके पास कौन सार वो कहां लोकेटेड है तो करनाट का इसका एंसर हो जाएगा लैटराइट स्वाइल आपसे पूछा है कि लैटराइट स्वाइल जो है उसमें सबस्याद होत किया था कि current chairman of BCCI तो sort of gangli हो जाएगा उसके बाद ये questions भी मैंने करा रखा है कि which is the largest river island in the world तो mazzooli island जो की बढ़म पुतुरा नदी के है पास ठीक है उसके बाद क्या है कि Tom of Searsasuri located ये कहा है तो Sasa Ram Bihar में है ठीक ये questions भी आपके exam में आए थे Tom of Searsasuri located तो Sasa Ram Bihar नेस्ट आपके पूछे गए थे Flagella is a locomotive organ of which तो protozoa and bacteria ठीक है उसके बाद base unit पूछा वा था कि international system unit का तो 7 हो जाएगा उसके बाद चोला dynasty से questions भी थे कौन से ruler चोला dynasty से बिलॉंग करते हैं तो इसके options नहीं थे तो इसमें बताना कुछ तफ हो जागा फिर आपसे पूछा गया था कि चंद्र यान 2 जो है ये कितने केजी का था तो ये जो 2379 केजी का आपका ये इसका weight था तो ये सब questions आपके exam में आए थे आप देख लिए टोटल 16 to 17 questions अभी मालूम चला है तो ये मैं आपको करवा रहा हूं तो एक चीज़ समझ में आ गया कि जो आपका current affairs है वो ज़्यादा दूर का नहीं है recent का पूछा गया है बहुत सारे ऐसे static आपसे ज़्यादा पूछे गया है CEO, headquarter ये सब आपसे पूछा गया है अब इस पे जो है expected videos जो है कल के लिए आपके बनेंगे फिलाल ये questions रहा मिलते हैं आपसे next video में सब तक के लिए all the best